हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांस कोठारी लेके आया हूं दोस्तों objective general English का सॉल्यूशन, बड़े ही धमाकेदार, बड़े ही शानदार स्टाइल में दोस्तों। बहुत ही शानदार किताब एक बहुत ही शानदार तरीके से कराई जा रही है। आप लगातार हमारे साथ बने रहिए, मजा ही आ जाएगा। मैं ज्यादा समय नहीं लगाता हुआ सीधा लिए चलता हूं आपको क्वेश्चंस पे। एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, एक एक बात को डिस्कस करेंगे। रिवीजन एक्सरसाइज चल रही है दोस्तों, रिवीजन एक्सरसाइज ए हम कर रहे हैं। 20 क्वेश्चंस आप पिछले वीडियो में देख चुके हैं, 21 से आज शुरू करेंगे। मजा आ जाएगा देखना आप लोगों को। चलिए मैं लिए चलता हूं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 के बाद। देखिएगा दोस्तों, आ, मुझे लगता है पहले इसे थोड़ा सा जूम कर लिया जाए जिससे कि आपकी विजिबिलिटी बढ़ जाए। चलिए देखिए, I dash a small small house to live in these days. हमारे को हर सेंटेंस के अंदर कीवर्ड पकड़ना पड़ेगा दोस्तों। उस कीवर्ड को टाइम से रिलेट करेंगे और टेंस से रिलेट करेंगे। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, मैं कई बार बता चुका हूं। पहले जो हमने टेंसेस चैप्टर किया था उस समय भी मैंने कहा था सबसे महत्वपूर्ण यही रहेगा कि आप टाइम और टेंस को पहचान पाते हैं कि नहीं, मुख्य तौर पे टेंस को। तो ये कह रहा है दोस्तों these days. अब पहले दो चीजें बता दूं आप लोगों को कि ये जो इन है ना, ये इन इसके लिए नहीं है, ये इन इसके लिए है। ये बहुत जरूरी है मैं समझना। ये इन है टू लिव इन, इतने पार्ट को खत्म कर दें, रहने के लिए, टू लिव इन। आपको ये याद होगा, ये चैप्टर का पार्ट आ चुका है, मैं करवा चुका हूं। अब बात करते हैं these days यानी आजकल। आजकल का मतलब हो जाता है अभी, अभी का मतलब होता है प्रेजेंट सिंपल। वो रहते हैं, ता है, ती है, ते है, प्रेजेंट सिंपल। प्रेजेंट सिंपल में I have का ही प्रयोग करता है, बस इतना ध्यान रखना है। I have a small house to live in, मेरे पास एक छोटा सा घर है रहने के लिए, these days आजकल। चलिए साहब क्वेश्चन नंबर 22 की बारी आ जाती है। He dash her for a long time, for a long time. दोस्तों ये छोटा सा वर्ड फ्रेज आपको बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर सकता है, ये हमें पता होना चाहिए। हम ये कहना चाह रहे हैं, आगे देखिए, पहले तो ये लिखा है कि फॉर अ लॉन्ग टाइम, नजर आ रहा होगा आप लोगों को, फॉर अ लॉन्ग टाइम आया है मतलब हम आम तौर पे has known, he has known का प्रयोग करते हैं, इसमें कोई भी संशय नहीं है। लेकिन ये सेंटेंस यहां खत्म नहीं हुआ है, ये सेंटेंस आगे चल रहा है। Before he finally dash married. देखिए एक चीज तो मैं जानना चाह मैं बताना चाहूंगा दोस्तों, बिफोर का एक बहुत ही कॉमन सा, बहुत ही यूजुअली यूज लिए जाने वाला।
फंडा क्या है, फॉर्मूला क्या है वो बता दूं। अगर आपको वो बिफोर के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग मिलता है तो हैड प्लस वी थ्री यहां लगाना है। ये हो जाता है पास्ट परफेक्ट, ये हो जाता है पास्ट सिंपल। ऐसा कुछ हुआ उससे पहले तो ऐसा हो चुका था, ये काम पहले हो चुका था। मेरी बात अगर आप समझ रहे हैं, वही चीज मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर मैं कह रहा हूं finally got married to her, उसकी जब अंततः उससे शादी हुई, उससे पहले से वो बहुत समय से जान चुका था, जान रहा था, किसी भी फॉर्मेट में लें आप, तो मुझे ये मालूम तो चल गया था, मुझे ये मालूम तो चल गया था कि फॉर अ लॉन्ग टाइम आया है तो यहां परफेक्ट टेंस आएगा। लेकिन चूंकि बिफोर के बाद एक और सेंटेंस है जिससे मुझे गॉट का पता चला, तो यहां ये क्लैरिटी मिली कि मुझे हैज नहीं हैड का प्रयोग करना है। दोस्तों मैं एक भी सेंटेंस ऐसे ही हवा में आपको नहीं करवाऊंगा, मैं with reason with solution complete detail बताऊंगा। आप बस मेरे साथ बने रहिए, एक एक क्वेश्चन के साथ, एक एक सेंटेंस के साथ, मजा आ जाएगा आप लोगों को। इस बात को देखते हुए शायद आपको क्लैरिटी आ गई होगी कि फाइनली ही गॉट मैरिड, उससे पहले he had known her for long time. चलिए साहब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ चलते हैं। Many more tourists dash by the time the week is over. By the time the week is over, इससे मुझे समझना पड़ेगा, ये समझ आएगा तो मैं सही आंसर पुट करूंगा। मेरी बात को सुनिएगा, यही मेरा टेंस का निर्णायक है, डिसाइसिव करने के लिए यही है, डिसीजन लेने के लिए यही है। By the time that week is over, उस समय तक जब ये हफ्ता खत्म होता है, ये सप्ताह खत्म होता है, यानी ये बात फ्यूचर की कर रहा है, मेरी बात समझिएगा, ये ऐसा हो उस समय तक ऐसा होगा। Many more tourists will have arrived, आ चुके होंगे, will have arrived. आप will have arrived की जगह वुड हैव अराइव्ड, अगर पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं तो वो भी चलेगा। वुड हैव अराइव्ड हो चुका होगा by the time the week is over, दोनों ही चलेंगे, will have arrived भी चलेगा और वुड हैव अराइव्ड भी चलेगा। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। You must see मी, मुझे देख लेना, आफ्टर यू डैश लंच. तुम ये काम कर चुके हो उसके बाद ये काम कर लेना। मतलब ये मस्ट जो है ये टेंस प्रेजेंट का है, लेकिन बात फ्यूचर की कर रहा है। ये काम हो जाना चाहिए बाद में, यानी फ्यूचर की बात कर रहा है, समय।
काल नहीं, टाइम फ्यूचर का हो सकता है, टेंस तो प्रेजेंट का है, मस्ट तो फ्यूचर में आता ही नहीं है। तो आप ऐसा कर लेना बाद में जब ये काम हो चुका हो, हो चुका हो यानी परफेक्ट टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट आएगा दोस्तों यहाँ पे। यू हैव टेकन, तुम लंच ले चुके हो, उसके बाद मुझे जरूर मिलना है, तुम्हें मिलना ही पड़ेगा, ऐसा ये कहना चाह रहे हैं हम। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ाएं अपनी कहानी को। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं 25 पे, ध्यान से देखेगा। He dash 20 now, now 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 यानी अभी, बी का प्रेजेंट में ही फॉर्म होता है इज, आपको ध्यान है, ही इज 20 नाउ, 20 साल का हो गया है, अभी हो गया है नाउ, ठीक है ना। तो यहां 20 का मतलब आपको कैसे, मुझे कैसे पता चला उम्र की बात है भाई? एक्चुअली जब हम इज लगा रहे हैं कि तुम 20 के हो, तो हम हिंदी में भी यही बोलते हैं ना, तुम 20 के हो गए हो, 20 के हो गए हो मतलब 20 तुम्हारी उम्र हो गई है, तुम्हारी अबर अभी उम्र 20 है। नेक्स्ट ईयर, देखिए कीवर्ड तो यही मिल गया हमें, अगले साल की बात हो रही है, फ्यूचर की बात हो रही है। Next year you will be an adult, भैया अगले साल तुम वयस्क हो जाओगे, 21 की उम्र प्राप्त कर लोगे। अभी तुम कितने के हो? 20 के हो। मेरी बात भी क्लियर हो गई आप लोगों को, कॉन्सेप्ट भी क्लियर मैंने करने की कोशिश कर दी। The milkman dash here yesterday, मैंने आपको कितनी बार कहा है, सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों कीवर्ड को पकड़ो। टाइम के कीवर्ड से टेंसेस ही पता चलते हैं। वापस मेरी बात सुनना, टाइम के कीवर्ड से टेंस पता चलता है। यानी यस्टरडे की बात हो रही है, the milkman was here yesterday, milkman कल यहां था, आया था। व्हेन वी डैश आउट, जब हम आउट थे, वी वर, वी के साथ वर लगेगा। भाई ये कहना चाह रहा है कि मिल्कमैन कल आया था जब हम बाहर थे। व्हेन का मतलब होता है जब। सो हम ये कहना चाह रहे हैं ये भी काम पास्ट का है, जब ऐसा हुआ तब ऐसा हुआ, यानी पीछे वाले पोर्शन में वर आ जाएगा वी को देखते हुए, आगे वाले में वॉज आ जाएगा मिल्कमैन को देखते हुए। दोस्तों एक एक चीज इतना आराम से, इतना बेसिक से मैं सारे स्टूडेंट्स को कैटर कर रहा हूं। अगर आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है तो भी मेरा एक एक वर्ड, एक एक सेंटेंस आपके काम आएगा। इंग्लिश बहुत ज्यादा खराब है, बहुत ज्यादा लो लेवल है, बहुत ज्यादा वीक है आप लोगों की, तो भी निश्चिंत रहिए, मेरा एक एक वर्ड बस ध्यान से सुनते रहिए, मजा ही आ जाएगा आप लोगों को। चलिए दोस्तों 27 देखते हैं। The milkman dash milk to our neighbour at the moment, underline करें इसे, बॉक्स बनाएं इसे, जो भी इसे कर लें। यही वो चीज है, यही वो कीवर्ड है जो हमें टेंस के नजदीक लेके जाएगा। भाई अभी वो ये काम कर रहा है, क्या कर रहा है? He is giving milk to our neighbour at the moment. इस क्षण, इस क्षण मैं पढ़ा रहा हूं, इस क्षण आप पढ़ रहे हो, भले वो क्षण कभी की भी बात कर रहे हो। चलिए साहब, द रेड फोर्ट.
beside the Yamuna in Delhi. पहले तो हमें ये पता होना चाहिए, एक वर्ड होता है दोस्तों बिसाइड और एक वर्ड होता है दोस्तों बिसाइड्स। ये होता है के अलावा, उसके अलावा भी कोई है। अच्छा, ये जो के अलावा ये पॉजिटिव है, यानी इसको हम कह सकते हैं इन एडिशन वाला, मतलब ये उसको छोड़ के वाला नहीं है, एक्सेप्ट वाला नहीं है, ये बिसाइड्स, इसके अलावा ये भी है भैया, ये भी है और ये भी है, मतलब ये वो वाला अलावा है, ध्यान रखें। और ये बिसाइड का मतलब होता है समीप, समीप कह दें, इंग्लिश में नियर कह दें, नजदीक कह दें, जो भी इसे कह दें। तो ये कह रहा है कि जो यमुना है दिल्ली में, उसके समीप में कौन खड़ा है? अभी खड़ा है, प्रेजेंट सिंपल, यानी कि स्टैंड्स। वो वहीं पे रहेगा ना, चेंज तो नहीं होगा। अभी खड़ा हो रहा है ऐसा तो नहीं कह रहे, वो वहीं पे खड़ा है काफी समय, काफी समय से। The Red Fort stands beside. क्या ये बात समझ आ गई? बिसाइड बिसाइड्स भी इसलिए मेरा बताना जरूरी था दोस्तों। कोई चीज अगर लिखी हुई आती है और उससे रिलेटेड कोई पार्ट है, कोई थ्योरी पार्ट है जो मुझे बताना है, मैं वहीं उसी समय बताता हूं। ये कोशिश करता हूं कि आपको भी उसी समय वो चीज क्लियर हो जाए। चलिए साहब, क्वेश्चन नंबर 29 देखिए। Milton dash much of his great poetry after he dash, एक बार मुझे यहां पे लाना पड़ेगा, ही डैश ब्लाइंड। आफ्टर का नियम ये है दोस्तों कि आफ्टर में बिफोर का उल्टा हो जाएगा। मैं लिख भी देता हूं दोस्तों आप लोगों के लिए। आफ्टर में अगर दो चीजें पास्ट की आ रही हैं तो आपको फॉलो करनी जरूरी है। जस्ट बिफोर वाले का पार्ट उल्टा हो जाएगा, यहां पे we to आ जाएगा, यहां हैड we three आ जाएगा। अभी कुछ देर पहले हमने बिफोर में लिखा था, बिफोर से पहले हैड we three लिखा था, बिफोर के बाद we to लिखा था। यहां पे अगर आप देखें, बिफोर से आफ्टर से पहले we to है, बाद में हैड we three है, यानी यहां पे क्या आना चाहिए दोस्तों, हैड और उसके बाद थर्ड फॉर्म तो बिकम ही होती है, ध्यान रहे आपको, बिकम, बिकेम और बिकम। तो पीछे वाले पार्ट में आ जाएगा after he had become blind, और आगे वाले पोर्शन में आ जाएगा मिल्टन रोट। मुझे हैड रोट या रिटर्न या ऐसा कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है, यहां पे आ जाएगा Milton wrote much of his great poetry. बहुत सारी पोइट्री जो उसने लिखी उसके बाद वो वहां पे बन अंधा हुआ, अंधे होने से पहले लिखा। चलिए दोस्तों, his house face the east, ऐसा होता है हमेशा ही, उसका जो घर है वो फेस किए हुए है। His house faces the east, उसने फेस किया हुआ है, फेसेस द ईस्ट। तो यहां हमने देखा दोस्तों, किसी तरीके से हमने आपको एक एक सेंटेंस को समझाने की कोशिश करी। यही मेरा मुख्य उद्देश्य है इस किताब को लेके, क्योंकि इस किताब में ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन गिवन है और आंसर नहीं है, क्वेश्चन भी है वहां पे, आंसर भी है वहां पे। बस एक्सप्लेनेशन के लिए वीडियो चाहिए आपको, इस बात को मानना है आपको, और आप लगातार करिए दोस्तों। छोटे-छोटे दस बारह, दस बारह मिनट के मैं वीडियोस बना रहा हूं, आप आराम से देखते रहिए, मजा लेते रहिए, बस यही कहना चाहूंगा। ये बात जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों, हमारा एक Telegram चैनल है जिसको आप डेफिनेटली सब्सक्राइब करें, बहुत ही आनंद आ जाएगा। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.